फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo V30 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन से call forwarding को आप कैसे हटा सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में call forwarding लगी हुई है तो इसको हटाने के लिए करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन का जो कॉलिंग का ऐप होता है ना, इस कॉलिंग के ऐप को ओपन करना है। इस ऐप के अंदर आपको राइट साइड की टैप पर, राइट साइड के टॉप पर आपको जो है थ्री डॉट का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। आपका एक छोटा सा पेज ओपन होता है, इसमें आपको कॉल सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपका ये पेज आता है, इस पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है call forwarding, इसे आप टैप करिए, ठीक है। तो आपका call forwarding के पेज में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, ठीक है, वॉइस कॉल, वीडियो कॉल। तो आपकी call forwarding यहाँ पे किसमें लग रखी है वो आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है ना। अगर आपकी दोनों में call forwarding इनेबल हो रखी है पहले से तो आपको हटाने के लिए दोनों पे सिलेक्ट कर लेना है एक एक करके, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं वॉइस कॉल पे एग्जाम्पल के लिए टैप कर लेता हूँ। तो यहाँ पे पेज देखिए रीडिंग सेटिंग होने लगता है। तो जब तक आपका ये रीडिंग सेटिंग होता है ना, तो इस बीच में कोई भी बटन दबाना नहीं है मोबाइल फोन का, ठीक है ना। तो पेज जो है रिफ्रेश हो जाएगा, तो आपको सबसे ऊपर ये ऑप्शन टैप करना है ऑलवेज forward. देखिए यहाँ पर आपको जो है ना नीचे ऑलवेज forward के नीचे मुकेश लिखा हुआ है, इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है ना। तो ऑलवेज forward पे टैप करना है। तो यहाँ पर देखिए आपका जो है ना ऑलवेज forward का एक छोटा सा पेज आता है। अब यहाँ पर देखिए आपको है ना ये नंबर भी तो शो हो रहा है, ये मैं आपको आगे बताऊंगा। तो आपको करना क्या है कि ये जो टर्न ऑफ है ना, टर्न ऑफ का ये बटन आपको टैप करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो है अपडेटिंग होने लगता है सेटिंग, तो थोड़ी देर में आपका पेज रिफ्रेश हो जाएगा ना। अब देखिए यहाँ पर हमारा ऑलवेज forward के नीचे ऑफ लिखा हुआ है, पहले यहाँ पे मुकेश था, अब ये ऑफ लिखा हुआ है। तो इस तरीके से आपके फोन में अगर call forwarding अगर पहले से इनेबल हो रखी है ना, तो आप इस तरीके से उसे हटा सकते हैं, ठीक है। अब देखिए सेटिंग कैसे काम करती है मैं आपको समझाता हूँ डिटेल में। देखिए दोस्तों, call forwarding हटाने से पहले ये सेटिंग कैसे काम करती थी कि कोई भी पर्सन जब मेरे नंबर पे कॉल करता था तो वो कॉल मेरे नंबर पे नहीं आता था, वो कॉल सीधा जो है उस वाले नंबर पे चला जाता था जो यहाँ पे नाम लिखा हुआ था, जो नंबर वहाँ पे शो हो रहा था पहले, ठीक है। तो अब हमने call forwarding को हटा दिया है, तो ये सेटिंग अब कैसे काम करेगी कि कोई भी पर्सन जब मेरे मोबाइल नंबर पे कॉल करेगा तो वो कॉल सीधा मेरे नंबर पे आएगा, उस वाले नंबर पे forward नहीं होगा, ठीक है। तो ये call forwarding हटाने के बाद ऐसे काम करती है। दोस्तों अगर आपके फ़ोन में भी call forwarding लग रखी है तो इस तरीके से आप उसे हटा सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से, ठीक है ना।